भारतीय जनता पार्टी है चाहे आरएसएस है, इनके विचार, विचारधारा, कार्यप्रणाली हमेशा से सामंतवाद से प्रभावित रही है। और आप देखेंगे वर्तमान में भी जो भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार पिछले दस सालों में है, इस सरकार ने चरणबद्ध तरीके से सोची समझी रणनीति के तहत, षड्यंत्र के तहत जो है इस देश के अंदर आरक्षण को खत्म किया है। आपने सरकारी नौकरियाँ जो थी उनका जो सोर्स था वो खत्म कर दिया, हर चीज आपने उसका प्राइवेटाइजेशन कर दिया। दो तीन जो आपके सरमाएदार मित्र हैं उनके हाथों में आपने जितने भी स, स, सरकारी क्षेत्र के जो ऐसे उद्यम थे जिनमें रोजगार सृजित होता था वो आपने उनके हाथों में बेच दिए। तो जब सब कुछ आपने प्राइवेट हाथ में दे दिया तो आरक्षण तो स्वतः खत्म हो रहा है। तो अगर दलित वर्ग के खिलाफ सबसे बड़ा कुठाराघात किसी ने किया है, भारतीय जनता पार्टी ने किया है। आज जातिगत जनगणना की बात राहुल गांधी करते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है साफ इनकार करते हैं कि हम जातिगत जनगणना जो है वो नहीं करेंगे। क्यों? आप क्यों नहीं जानना चाहते इस देश के अंदर दलित समाज से जुड़े कितने लोग हैं, ओबीसी से जुड़े कितने लोग हैं, जो आदिवासी हैं उस समाज से जुड़े लोगों की संख्या क्या है? ये एक्सरे आप क्यों नहीं चाहते देश का? इसलिए नहीं चाहते कि ऐसे तो आप कहते हैं कि मैं ओबीसी हूं, चुनावों में आप बहुत जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के कहते हैं कि अरे ओबीसी का अपमान कर दिया, ओबीसी को गाली दे दी, ओबीसी ओबीसी का आप राग लाते हैं। लेकिन जब ओबीसी को आइडेंटिफाई करने की बात आती है, अनुसूचित जाति लोगों के लोगों को आइडेंटिफाई करने की बात आती है, उस आधार पर उनकी गिनती करने की बात आती है, आप पीछे हटते हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि इस मुद्दे के ऊपर भी अब भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार बैकफुट के ऊपर है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जिन बैसाखियों के सहारे आज केंद्र में अपनी सरकार चला रही है, चाहे वो पासवान की पार्टी हो, चाहे नीतीश कुमार जी की पार्टी हो, चाहे वो टीडीपी हो, तमाम पार्टियां जो हैं आज जाति जनगणना को जो है उसका समर्थन कर रही हैं। की आरएसएस उन्होंने भी कह दिया कि जाति गणना जो है वो होनी चाहिए। तो भारतीय जनता पार्टी राहुल गांधी का जो एक, एक अभियान है दलित समाज को ऊपर उठाने का, अनुसूचित जाति के लोगों को ऊपर उठाने का, ओबीसी को ऊपर उठाने का और जो जनजाति के लोग हैं उनको ऊपर उठाने का, और इसमें जो भारतीय जनता पार्टी का जनाधार अब खिसक रहा है, उस खिसकते जनाधार को देखकर और राहुल गांधी जिस तरीके से उनकी आवाज जो है संसद के अंदर, देश के अंदर, देश के बाहर उठा रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी में बौखलाहट है और इसी वजह से आज वो राहुल गांधी को जो है, उन राहुल गांधी के ऊपर इस इस मुद्दे को लेके अनुसूचित जाति, जनजाति और ओबीसी का जो मुद्दा है इसको लेके वो हमला करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रहार करने की कोशिश कर रहे हैं। देश लेकिन और समाज इस चीज़ को जानता है कि इन वर्गों का हितैषी कौन रहा है और इन वर्गों का जो हक है उनको छीनने का काम किसने किया है, इन वर्गों की जो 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 अधिकार हैं उन अधिकारों के ऊपर कुठाराघात किसने किया है।